हेलो प्यारे छात्रों नमस्कार आज आप लोगों को एक WH टाइप निगेटिव में एक सेंटेंस लिया जाएगा और फिर उसे आल टैंसेज में चेंज करना बताया जाएगा और साथ ही सभी सेंटेंसेज की हिंदी भी बताया जाएगी चलिए स्टार्ट करते हैं पहला सेंटेंस है प्रिजेंट इंडिफेंटेंस का सेंटेंस है यह वाय ड़ज दा फार्मर नाट प्लाव दा फिल्ड हिंदी बनेगी किसांद खेत क्यों नहीं जोतता है इसका जहें प्रिजेंट कांटिनुए स्टेंस में यह यह मार हो जाएगा हेल्पिंग और तो दा फार्मर है सिंगुलर नंबर है जिसके साथ एज लगेगा तो दिखेंगे वाय इज दा फार्मर याइंजी फार्म नाट लगात नाट लगातेंगे याइंजी फार्म प्लाव का प्लाविंग हो जाएगा दा फिल्ड हिंदी क्या बनेगी किसान खेट क्यों नहीं जोत रहा है अब प्रिजेंट पर्फेक्टेंस हैज है प्रियोग करेंगे तो हैज लगेगा दा फार्मर है तो वाई है है दा फार्मर नाट थर्ड फार्म क्या होगा प्लावड तो पी ल ओ यू जी एश्ट प्लावड दा फिल्ड हिंदी बनेगी किसान खेट क्यों नहीं जोत चुका है अब प्रिजेंट पर्फेक्ट कांटिनुए स्टेंस इसमें जो है तो है तो हैज भी नहीं प्रियोग करेंगे और साथ में आई एंजी फॉर्म लिखेंगे वाई फिर हैज सब्जेक्ट क्या है दा फॉर्मर फिर नाट लगाएंगे फिर बात में बीन लगाएंगे और आई एंजी फॉर्म प्लाव प्लाविंग दा फिल्ड फॉर्म टाइमिंग डाल दीजिए टू डेज हिंदी क्या बनेगे किसान दो दिन से खेत क्यों नहीं जोत रहा है अब पास्ट इंडिफिने टेंज इसमें डिट का प्रियोग करेंगे तो लिखेंगे वाई डेड दा फॉर्मर फिर नाट प्रियोग करेंगे प्लाविंग दा फिल्ड फिल्ड हिंदी क्या बनेगे कि किसान ने खेत क्यों नहीं जोता अब पास्ट कांटिन्वेस्ट इसमें वाजबल लगेगा तो लगा दीजिए वाई वर लगेगा वर दा फॉर्मर दा फॉर्मर फॉर्मर नाट इंजिए फ्ञंट प्लाविंगका दा फिल्ड ओध नहीं है वाज लगेगा तो वाज दा फार्मर नाट प्लाइंग दा फिल्ड वाज इसलिए क्योंकि सिंगुलर नंबर फार्मर तो हिंदी क्या बनेंगी किसान खेट क्यों नहीं जोद रहा था अब सबन नंबर है पास्ट पर्फेक्ट इन्स इसमें हैड का फ्योग करेंगे तो दिखेंगे वाई हैड दा फार्मर नाट थर्ड फार्म प्लाउड दा फिल्ड हिंदी क्या बनेगी किसान खेट क्यों नहीं जोद चुका था अब पास्ट पर्फेक्ट कांटिनर स्टेंस तो लिखेंगे वाई इसमें हैड में प्योग होता है हेल्पिंग तो लिखेंगे हैड दा फार्मर नाट बीन नाट बीच में आएगा फी बाद में बीन लगेगा और आए यंग फार्म प्लाउइंग दा फेल्ड टाइमिंग डाल दीजे और टू डेज हिंदी बनेगी किसान दो दिन से खेट क्यों नहीं जोद रहा था अब अगला है फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस इसमें से अल्विल को प्रियोग करते हैं तो लिखेंगे वाई लगाएंगे तो वाई विल दा फार्मर आप नाट वर्व की फर्स्ट फांट अप्लाउँ दा फेल्ड इंडे क्या बनेगी किसान खेट क्यों नहीं जोते गाँ अब फूचर कांटिन आश्टेंट इसमों साल भी विल्व यूज करेंगे तो लिखेंगे वाई विल दा फार्मर नाट भी आई एंजी फांग क्या होगा प्लाउइंग पी एल ओ यू जी एच आई एंग प्लाउइंग दा फेल्ड हिंदी क्या बनेगी किसान खेट क्यों नहीं जोत रहा होगा अब फूचर पर्फेक्ट इंज इसमें साल भी विल्व पर्योग करेंगे तो लिखेंगे वाई विल दा फार्मर नौट है ओ थार्ड फार्म क्या हो जाएगा लाउड दा फेल्ड हिंदी क्या बनेगी किसान खेट क्यों नहीं जोत चुका होगा अब लिखेंगे फूचर पर्फेक्ट यूचर दा यूचर अब आप लिखेंगे वाई बीखेंगे विल दा फार्मर नाट है विन अजिए फर्म क्या हो जाएगा फ्लाइग दा फिल्ड टाइमिंग डाल दीजे फॉर टू डेज हिंदी क्या बनेगी किसान दो दिन तक खेट क्यों नहीं जूतता रहेगा तो इस तरह करके आल टेंसे हमने चेंज किया एक सेंटेंस आप लोग भी चेंज करिएगा सेंटेंस है और देज दा बर्ड नाट फ्लाइए चिडिया कहां नहीं उड़ती है तो इसके आल टेंसेंज कर दीजेगा टाइमिंग डाल दीजेगा आज वान मंथ शाल इस एक महिने से प्यार वान मंथ लगेगा